दोस्तो हाली में मैंने शैतान मूवी देखा है और जो लोग भी मेरे चैनल पे रेगिलर हैं उन्हें पता होगा कि ये गुजराती फिल्म वश की एक रीमेक है इन फैक्ट इन दोनों फिल्मों में बेटी का रोल जिन आक्टरेस ने प्ले किया है वो वो सेम है और उनका नाम है जानकी बोडिवाला अब मैंने अपने चैनल पे वश्ट फिल्म को explain कर रखा है और शैतान की कहानी almost same है, ending को थोड़ा सा change किया गया है Still आज की वीडियो में हम एकदम short में शैतान फिल्म की कहानी को जानते हुए इसके ending पे बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर ये वश्ट से कैसे different है अब वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक request है कि अगर आपको ये वीडियो पसंदाती है तो हमारे चैनल को subscribe भी जरू कीजेगा So now with that said, let's roll the intro तो फिल्म के शुरूआत में हमें एक मरा हुआ चूहा दिखाया जाता है और एक अंजान आदमी polythin bag में इस चूहे को रख लेता है फिर फिल्म के इंट्रो आती और इसके बाद हम एक family को देख पाते हैं जिसमें चार लोग है यहाँ पिता का नाम कबीर है, मा का नाम जोती, बड़ी बेटी का नाम जानवी और बेटे का नाम ध्रूव है कार में जानवी अपने पिता से कहती है कि वो अपनी friends के साथ लदाग trip पे जाना चाहती है और कबीर वो जानवी को इस trip के लिए allow करे लेकिन जानवी एकदम जिद करने लग गई थी और ऐसे में कबीर finally मान जाता है लेकिन कबीर के कुछ conditions थे, like उन्हें जानवी के सभी friends का नाम और phone number चाहिए था and most important is कि जानवी को हमेशा अपना live location शेयर करना है जानवी इसके लिए मान जाती और उसके friends trip पे जाने से पहले ये family अगले दिन एक छोटी outing पे निकलती है basically ये लोग अपने farmhouse जा रहे थे और रास्ते में ये family एक restaurant में भोजन करने रुखती है यहाँ खाने में ये लोग पराठा मंगवाते हैं और जानवी इस पराठा को खाने से मना कर देती है क्योंकि इसमें बहुत butter था कबीर यहाँ दो चाय order करना चाहता था लेकिन उसके पास 20 रुपे चुट्टा नहीं था ऐसे में वहाँ खड़ा एक अंजान आदमी अपने लिए एक चाय लेता है और दो चाय कबीर की family के लिए भी ले लेता है कबीर उसे अपने family table पे invite करता है और वो आदमी जो अपना नाम वनराज कश्यप बताता है वो कबीर की family के साथ घुलने मिलने लगता है वनराज बड़ी चलाकी से कहता है कि मैं जानवी का पराठा खा लेता हूँ और तुम मेरा लड़ू खा लो जानवी फॉरण वनराज का दिया हुआ लड़ू खा लेती है क्योंकि अफकॉस बच्चों को मीठा खाना पसंद होता है लेकिन लड़ू खाते ही जानवी को आपस से biscuit देता है saying कि farmhouse पहुँचके ये सबसे पहले खा लेना Again, जानवी उसकी बात को सुनके हामी भरती है which was very unusual क्योंकि जानवी एक ऐसी लड़की थी जो कि किसी की एक नहीं सुनती थी लेकिन वो वनराज की हर बात सुन रही थी In fact, farmhouse पहुँचके वो सबसे पहले उस packet से biscuit निकालके खाती है खैर, farmhouse पे पूरा पडिवार खूब enjoy करने लगता है और जोती notice करती है कि वनराज इनके farmhouse के बाहर खड़ा था वो ये बात कबीर को बताती है और जब तक कबीर पूल से निकल के वनराज से मिलने जाता जानवी उसे already घर के अंदर भुला ली थी वनराज का कहना था कि उसकी phone dead है और वो यहां के बस अपनी बेटी को phone करना चाहता है इनके phone से कबीर को ये अजीब तो लगता है लेकिन वो वनराज की request मान लेता है हम देख पाते हैं कि वनराज यहां जानवी पे नज़र रख रहा था और अब भी जानवी उसकी हर बात मान रही थी जयोती वनराज के घर में आने से खुश नहीं थी लेकिन कबीर का कहना था कि हम बस उसकी help कर रहे हैं और थोड़ी देर में वो चला जाएगा और मैं चेंज करके उस पे ही नज़र रखूँगा खैर जानवी वनराज से बात कर रही होती है जहां वो उसे अपने boyfriend के बारे में बताती है देन अपने upcoming Ladakh trip के बारे में बताती है वगेड़ा वगेड़ा वनराज कहता है कि तुम Ladakh trip पे नहीं जा पाओगे क्योंकि तुम्हें तो मेरे साथ चलना है वो जानवी को इस प्रस्ताव पे okay बोलने कह रहा था और जानवी भी for some reason okay बोलने के लिए compelled हो रही थी लेकिन तभी दुरूफ जानवी की तरफ बॉल फेकता है जिससे ये awkward interaction भंग हो जाता है दुरूफ बार बार जानवी से खेलने को कह रहा था और ऐसे वनराज जानवी से कहता है कि आज तुम अपने भाई के साथ इतना खेलो कि आगे उसे खेलने का मन ही ना करे इसके ठीक बार जानवी जाती है और धुरूफ को स्विंग पे बिठा कर उसे बहुत जोड से जुलाने लगती है इससे धुरूफ डर के चीखने लगता है और ये बात जोती नोटिस करती है कभीर जोती किसी तरह जानवी को रोकते हैं और अब तक गुरुप को तो चक्कर वगेरा आने लग गए थे कभीर जानवी पर थोड़ा गुस्सा होते हैं और वहीं बैटा वनराज कहता है कि जानवी पापा से सौरी बोलो और जानवी तुरंत सौरी बोलती है अब खाना खाते वक्त वनराज फिर से इनके family matters में दखल अंदाजी करने लगता है और वो कहने लगता है कि मुझे आपके family के बारे में सब पता है वो जानवी से कहता है कि तुम अपने boyfriend विवान को phone लगा और उससे break up कर लो surprisingly जानवी exactly ऐसा ही करती है और ये सब देखकर जानवी के parents बहुत घबडा जाते हैं कबीर फोरण वनराज को यहाँ से निकलने कहता है लेकिन वनराज जाने के लिए तयार ही नहीं था ऐसे में कबीर वनराज को पकर के घर से बाहर निकालने लगता है लेकिन जानवी एकदम से अपने पिता से ही लड़ने लगती है saying कि अंकल कहीं नहीं जाएंगे वो अपने पिता को धक्का दे लगती है और जानवी का बरताओ एकदम पागलो जैसा था जानवी कहने लगती है कि अंकल जो भी कहेंगे वो करना मेरे लिए ज़रूरी है वनराज यहां बताता है कि वो जानवी के साथ वश ही करून किया है काला जादू यानि कि अब जानवी सिर्फ वही करेगी जो वनराज बोलेगा क्योंकि जानवी वनराज के वश में है डेमो देने के लिए वनराज जानवी को खड़ी होने देन बैठने के लिए कहता है और फिर यही काम बार बार खड़वाता है इन फैक्ट उसके आद रोने कहता है, हसने कहता है वगेरा वगेरा यह सब देख जोती रूते हुए वन्राज से पूष्ती है कि आपको हमसे क्या चाहिए वन्राज पहले तो इनका साड़ा फोन टाब्लिक यहां पे रखवाता है और फिर जानवी से साड़ा फोन तुर्वा देता है वनराज यहां जानवी को चाई पत्ते तक खिलवाता है और अपने ही पिता कबीर को थपड़ भी मढवाता है अब वनराज जानवी से अपना पैर दबवाते हुए कहता है कि मैं जानवी को अपने साथ ले जाना चाहता हूँ वनराज चाहता था कि जानवी के पैरेंट्स उसका दान कर दे यानि खुद कहते कि जानवी वनराज के साथ जा सकती है वैसे तो वनराज जानवी को ऐसे भी ले जा सकता है क्योंकि जानवी अफकॉस उसके वशी करन के अंदर है लेकिन अगर permission नहीं मिलती है न तो आगे चलके future में उसका वशी करन तूट सकता है क्योंकि दिल से जानवी अपने parents को याद करती रहेगी इसलिए parents की permission जरूरी है और कबीर एंज जोती को ये कहना है कि वो अपनी बेटी का आजीवन अरपन कर रहे है जब कोई मेरे सामने तरपता है और गिर गिराता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है ऐसा कहके वनराज जानवी को एक लात मारता है और इसके reaction में कबीर वनराज को पीटने लग जाता है वनराज जानवी से धुरूफ का सरफोर देने कहता है और जानवी ऐसा ही करती है दूसरी दरफ हम पुलिस को यहां आते देखते हैं क्योंकि जोती बार-बार पुलिस हेल्प लाइन पे मिस्ट कॉल्स मार रही थी पुलिस घर के अंदर आती और यहां कबीर जोती वनराज को ऐसे बिहेव करते देखते हैं मानों यह सब family and friends हैं अब ऐसा इसलिए क्योंकि वनराज जानवी को एक gas cylinder के उपर gas open करके बैठा दिया था साथी उसके हाथ में माचिस थी यानि अगर कबीर या जोती अपना मूँ खोलते तो जानवी gas में आग लगा देती जिससे वो तो कम से कम मारी ही जाती और बाकी लोग को भी छती होता है क्योंकि gas तो explode होता है ये लोग पुलिस को किसी तरह समझा बुझा के यहां से भेज देते हैं जिसके रद वनराज और भी भड़कता है कबीर यहां वनराज को घर और पैसा भी ओफर करता है लेकिन वनराज कबीर के सामने ही पैसा जला देता है यानि के टोस क्लियर कि वनराज को जानवी ही चाहिए थी वनराज कहता है कि धन पाना हवस और लालच ये सब बेकार की चीज़े मेरे अंदर नहीं है क्योंकि मैं इंसान नहीं हूँ बलकि मैं इंसानों से बहुत आगे बढ़ जुका हूँ ये उमरा की रात मेरे लिए आई है उमरा परचाई का वो काला हिसा है जहां रोशनी की एक किरन तक नहीं पहुँचती इसके बाद वनराज संस्कृत में कुछ चीज़े बोलता है जो इस तरफ इशारा कर रही थी कि कुछी घंटों बाद वो एकदम सुप्रीम पावर होगा वो अहम ब्रह्मासमी भी कहता है ये सारी चीज़े ओरिजिनल फिल्म में नहीं थी बट सिल आगे में कहानी बताता हूँ इसके बाद वनराज जानवी से कई चीज़े करवाता है लाइक खुद को थपड मरवाना बिना रुके डांस करना इन फैक्ट वो जानवी को चाकू लाने कहता है और खुद को गाड़ भी करवाता है एक पॉइंट पे तो जानवी पैंट में सूसू तक कर देती है और जोत कि यो कबीर जानवी को चोट नहीं पहुचा सकते थे लेकिन कबीर जानवी को बांद देता है और वनराज को ओवर पावर कर जाता है वनराज फॉरन जानवी को जोर जोर से हसने कह देता है और जानवी हसना शुरू करती है ऐसे में कबीर को न चाहते वे वे वनराज को छो देती है और पेरेंट जानवी को रोखने की कोशिस करते हैं जानवी इन्हें इमोशनली बेवकूव बना के धुरुफ को खोजने लगती है लेकिन धुरुफ कहीं तो छुपा था इन्हें जानवी धुरुफ को छट पे पाती है और थोड़ी हाथा पाई के बाद वो धुरुफ को छट से नीचे फेक देती है पेरिंट्स फोरण धुरुफ के लिए नीचे जाते हैं और धुरुफ की हालत गंभीर थी इसलिए ना चाहते हुए भी कबीर ओ जोती जानवी का अड़पन कर देते हैं जिसके बाद वनराज जानवी के साथ यहां से निकल लेता है उसके जाते ही कबीर अपनी बीवी जोती से धुरुप को हॉस्पिटल ले जाने कहता है मीनवाइल वो खुद जानवी के लोकेशन को ट्राक करते हुए वनराज का पीछा करता है जब इनके बीच हाथा पाई हो रहा था घर के अंदर तब कबीर कभी तो जानवी के फोन का लोकेशन आउन करके उसके पास ही रख दिया था यानि अब वो जानवी के रियल टाइम लोकेशन को ट्राक कर सकता था एक फोन का जुगार करके वहीं दूसी तरफ हम वनराज को अपने अड़े पे पहुंसते देखते हैं जहां वो कई लरकियों को अपने वशीकड़न का शिकार बना के रखा था वो कहता है कि आज की रात वो जानवी और बाकी लरकियों को आजाद कर देगा देन वनराज खुद को किसी तरह के रिचुवल के लिए तयार करता है और हम सभी लड़कियों को ट्राम स्टेट में देखते हैं हम समझ पाते हैं कि वनराज कुछ यग्य जैसा कर रहा है जहां वो इन सभी लड़कियों को अगनी कुंड में कुदवाने वाला है यानि उनका बलिदान देने वाला था मिन्माल कबीर किसी तरह लोकेशन पे पहुंसता है और कुछ लड़किया जो की गाडिंग कर रही थी वो कबीर पे हमला करती है कबीर इन सबसे लड़कियों की बली देने के बाद वनराज की शक्तियां इतनी बढ़ जाएगी कि वो किसी से सिर्फ नजर मिला के उन्हें अपने वश में कर पाएगा उसे किसी को लड़ू या फिर पेरे खिलाने की जरुरत नहीं पड़ेगी वनराज कहता है कि सभी भगवान के गोलाम है लेकिन कुछ लोग इस लायक नहीं होते अब मैं सभी को अपने वश में करूंगा और मैं उनका भगवान बनूंगा बेसेकलिए वनराज यहां पूरी दुनिया को अपने वश में करने का प्लान कर रहा था इसके आद वनराज फिर से अपना रिच्वल शुरू करता है जहां वो काली कट पुतलिया आग में फेक रहा था और लड़किया धीरे धीरे आग की तरफ बर रही थी अब इससे पहले वनराज अपनी आखरी लाल वाली कट पुतली फेक था जिसके बाद सारी लड़किया आग में कूदने वाली थी कबीर उस पे आग वाली लकरी से हमला करता है और इससे पहले वनराज कुछ बोलता कबीर उसका जीव ही काड़ देता है कबीर वनराज के जीव को आग में फेक देता है और यहां सारी लड़किया कबीर पे हमला बोल देती है तब ही एकदम से वनराज की आवाज आती है saying कि दुम पहले की तरह नॉर्मल हो और मैं तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए आजाद करता हूँ यह सुनते लड़किया रुख जाती है और आजाद हो जाती है अब यहां आता है कहानी में ट्विस्ट जहां हम समझ पाते हैं कि पूरे इवेंट्स के दौरान कबीर अपने पॉकेट में एक वोईस रिकॉर्डर रखा था इनके फार्म हाउस पे एक ऐसा सिचुएशन आया था जहां वनराज इन्हें टॉंट करते हुए मतलब इन्हें चिरहाते हुए कह रहा था कि आपको क्या चाहिए कि मैं सभी को आजाद कर दूँ ताकि सब नॉमल हो जाए हमेशा के लिए तो हां इस ओडियो को रिकॉर्ड करके अपने बेटे की मदद से कट एडिट करके कबीर परफेक्ट बना लिया था जो कि वो अभी प्ले करके सभी लड़कियों को आजाद कर दिया यानि सभी लड़कियों के साथ जान भी बच गई थी and it looks like a happy ending अगले सीन में हम पुलिस को भी देखते हैं जिन से हम जान पाते हैं कि उस जगह पे 108 लड़किया थी 108 ही क्यों क्योंकि 108 नंबर का हमारे धर्म में काफी significance है सभी लड़किया अपने घर वापस जा चुकी है और अपने परिवार से मिल रही है जो कि जंगल जैसे जगह में एक basement के अंदर कहीं तो जाता है और यहां हम देखते हैं कि वो वनराज को कैद करके रखा है जी हां दोस्तों वो वनराज को चुहा और चाय पत्ती खाने देता है और कुछ dialogues मारता है कि कैसे parents अपने बच्चे के लिए कुछ भी कर सकते हैं वही बच्चे के लिए भगवान होते हैं In the end हम समझ पाते हैं कि अब यही basement या bunker वनराज का नर्ख है और कबीर उसका भगवान या फिर हम कबीर को शैतान भी कह सकते हैं और इसी point पर फिल्म खत्म हो जाती है तो दोस्तो यह थी शैतान फिल्म की कहानी और यहां वश फिल्म से थोड़ी बहुत चीज़े बदली गई हैं सबसे पहली बात तो यह है कि वश फिल्म में कोई police नहीं आई थी movie के बीच में then ending तो पूरा ही बदल दिया गया है I mean वश की ending काफी दुखद और डाक थी वहां पिता अपनी बेटी के कान में कईची डाल देता है ताकि वो विल्म की आवाज ना सुन सके साथी उसकी बेटी का वशी करन कभी खत्मी ही नहीं होता और वो future में भी mentally unstable ही रहती है बात करे बीवी और बेटे की तो उनका भी hospital जाते वक्त accident हो जाता है और वो भी मारे जाते है basically वहाँ जो main character था जो कि यहाँ पे कबीर प्ले किया है वो end तक सब कुछ हार गया था और वो पूरी तरह तूट चुका था और इसलिए वो वहाँ के villain को अपने साथ बंदी बना के रखा था उसे चूहा और चैपती खाने देता था लेकिन यहाँ शयतान में ending काफी happy सी दी गई है जहां सब लोग बच गए कैसे वनराज की recorded voice की मदद से जो कि मुझे थोड़ा सा अजीब लगा क्योंकि आज तो AI का समय है तो ऐसे भी वनराज का कोई नो कोई आवाज copy करके किसी को भी कुछ भी कर सकता था यही वज़ा है कि मुझे personally वश वाली ending ज्यादा impactful लगी थी क्योंकि of course वो ज्यादा dark सी थी in fact उसमें emotions भी ending में ज्यादा थे और हमें लगता है कि भाई कुछ बहुत भुरा हुआ वैसे एक और बात clear है कि हाँ शैतान मूवी की जो budget है वो वश से काफी जादा बड़ी दिख रही है और हाँ वश मूवी में ये पूरे दुनिया को कबजा करना ऐसे चीज़े नहीं थी वो बंदा लड़कियों को इसलिए पकड़ के लिए जाता था ताकि वो अपना काम करवा सके उनके साथ रह सके यहाँ शैतान में एक अलग एंगल दिया गया है कि कैसे वनरा अज पूरे दुनिया को ही अपने वशी करन में लाना चाहता था तो हाँ ये भी एक difference है आप चाहता है